अस्सलाम वालेकुम, Nisha Ki Kainaat में आप सबका स्वागत है। आ चुकी हूँ फिर से एक न्यू रेसिपी वीडियो के साथ। आज हम बनाएंगे Greeny Masala Kebab। ये बनाने के लिए मैंने आधा किलो कीमा लिया है, थोड़ी सी कोरिएंडर लीव्स और मिंट लीव्स लिए हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे ब्लैक पेपर, जिंजर गार्लिक का पेस्ट, ग्रीन चिलीज़, आप लोगों को जितना तीखा पसंद है वो हिसाब से लीजिए, सॉल्ट लिया है मैंने और कॉर्नफ्लावर लिया है। मैं आपको एक चीज़ यहाँ पर दिखाना भूल चुकी हूँ जो कि है ब्रेड, तो वो भी मैंने इसमें ऐड किया था, तो आप लोग भी ऐड करना, तो इससे हमारी जो बाइंडिंग है वो बहुत अच्छी होगी, वरना ये जो kabab है वो टूटने लगेगा तेल में, तो इस बात का ध्यान रखें। वन बाय वन करके मैंने जितने भी spices आपको दिखाए थे वो ऐड कर दूँगी मैं इसमें। और जो चिकन का कीमा था उसको मैंने एक बार मिक्सर में ग्राइंड किया है तो एकदम स्मूथ हो जाता है, उसमें कोई भी लम्स जैसे नहीं होते, तो आप लोग वैसा करके रख लेना। जब आप लोग नॉर्मली जो मसाले थे वो एक बार पीस लोगे, उसके बाद आपको चिकन और कॉर्नफ्लावर डाल के और ब्रेड और एक एग डालना है और वापस से आपको ग्राइंड करना है। उसके बाद आपको इसे थोड़ी देर फ्रिज में रख देना है। उसके बाद kabab बनाने अच्छे से, फिर फ्रीजर में रख देना है टेन मिनट्स के लिए और फिर से फ्राई करना है आपको। फ्राई करने के बाद जब ये अच्छे से दोनों तरफ से गोल्डन हो जाएंगे, आपको फुल्ली फ्राई कर लेना है, कुछ भी ऐसा नहीं कि कच्चा रखना है, पूरा अच्छे तरीके से जैसे हम kabab बनाते वैसे ही अच्छे से फ्राई कर लो। उसके बाद अभी हम सॉस बनाएंगे, इसलिए यहाँ पे मैंने पैन में बटर लिया है और उसके बाद मैंने गार्लिक को चॉप करके डाला है। फिर थोड़ा सा मैं एक चम्मच यहाँ पर मैदा डालूँगी और इसे अच्छे से मिक्स करूँगी। ये सेम एक वाइट सॉस बनाने का प्रोसेस है, लेकिन इसमें हम और भी मसाले ऐड करेंगे, तो वो आप आगे मैं आपको बताती हूँ। इसे अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद मैंने यहाँ पे एक कप मिल्क लिया था, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। आप लोग रॉ मिल्क भी ले सकते हो या फिर आप लोग बॉईल किया हुआ भी ले सकते हो। उसके बाद इसे अच्छी तरीके से मिक्स करूँगी, जो लम्स है वो इसमें से ख़त्म हो जाना चाहिए। फिर एक मैं मसाला रेडी कर रही हूँ, तो यहाँ पे मैंने coriander leaves, green chillies, mint leaves और थोड़ा सा फ्रेश क्रीम, मेयोनीज़, मिल्क, ये सब डाल के मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। मैं आपको दिखा नहीं पाई, तो ये सब डाल के मैं अच्छे से ग्राइंड कर लूँगी। उसके बाद जब हमारा वाइट सॉस अच्छे से हो जाएगा, इसमें कोई भी लम्स नहीं रहेगा। अभी हम इसमें ऐड करेंगे ग्रीन मसाला, क्योंकि हम बना रहे हैं Greeny Masala Kebab।
मसाला ऐड करने के बाद आपको इसे अच्छी तरीके से पकाना है। उसके बाद इसमें ऐड करना है one tablespoon black pepper और सॉल्ट आपके टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें आपको ऐड करना है। फिर इसे अच्छे से मिक्स करना तो आप देख सकते हो सॉस कितने अच्छे से थिक हो गया है। मतलब ये कोटिंग के लिए एकदम परफेक्ट रेडी हो गया। आप लोग को जब तक पकाना जब तक ऐसा थिक ना हो जाए सॉस। उसके बाद इसमें हम ऐड करेंगे हमारा ग्रीनी कबाब। वो कबाब ऐड करने के बाद हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है जब तक इसकी फुल्ली कोटिंग ना हो जाए ये सॉस के साथ। जब अच्छे से ये पूरा कोट हो जाएगा तो आपको क्या करना है, गैस को ऑफ़ करना है और इसके ऊपर लिड रखना है और इसे अच्छे से थोड़े टाइम के लिए सोक होने के लिए रख देना है। तो ये अच्छे से अब्जॉर्ब कर लेगा सॉस को। फिर इसे गर्मा गर्म सर्व करें। बहुत ही टेस्टी, स्पाइसी और बहुत अच्छा बनता है और क्रीमी भी होता है थोड़ा सा। तो आप लोग ट्राई करें निशा का ये Greeny Masala Kebab और कैसा लगा ज़रूर बताना। लाइक, शेयर, सब्सक्राइब। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।